कि नमश्कार किचन विद कावेरी में आप सभी का स्वागत है आज हम बना रहे वड़ा पाउ सब सब का फेवरेट और मुंबई का सब से बेस्ट यहां पर हमने लिये है चार पैटटो याने आलू आलू हमने बड़े साइस के लिए है और उसको मैंने कद्दू कसकर के लिया है यहां पर मैंने कुछ चीज क्यूप रखा है और एक स्लाइस रखी है वो किस लिए है मैं बाद में बताती हूँ और यहां पर हमने लिया है जिंजर गार्लिक और हरी मिर्च और जीरा इनका मैंने paste बना लिया है रधनिया का चट्मी उसके लिए मैंने हरा धनिया बहुत सरा हरा धनिया ले लिया है एक चुड़ी है यह पूरा साथ में ली है 4-5, 10-12 हरी मिर्च, एक लसुन की पूरी कांडि ली है और साथ में लिया है थोड़ा सा करी लिवस, कड़ी पत्ता बोलते हैं और साथ इसके साथ लिया है जीरा जीरा इसके लिया है यह हम इसके अंदर सब पीस लेंगे जीरा इसके लिया गया है कि इतना हेवी डेश खाते है तब डाइजेस्ट की प्रॉप्लेम हो जाती है तो जीरा डाइजेस्ट सिस्टिम के लिए काम करता है मैंने हरा दनिया की चटनी बना ली है इसके अंदर मैं नमक पूलना बूल गई थी तो मैंने नमक भी डाला है क्योंकि चटनी के अंदर नमक नहीं होगा तो टेस्ट नहीं आएगा तो यहाँ पे मैंने हरा दनिया की चटनी बना ली है थोड़ा मैंने पतला बनाया है आप अगर गाड़ा बनाना चाते हैं तो गाड़ा भी बना सकते हैं ग्यास पे मैंने पैन रखती हैं दो चमच ओईल ले लिया है आईल गरम होने के बाद मैं डालूंगी इसके अंदर जीरा और राई इसके अंदर हम डालेंगे अभी हारा दनिया, हल्दी पाउड़ा, अगर उपर से हल्दी डालते हैं तो कडवी हो जाती है, कडवी लगती है इसके लिए जब वो तेल में प्राय होती है, तो उसका कडवापन निकल जाता है अभी इसके अंदर में डाल गई हो, सारे कड़ू की इसकी अववा पैटटो, याने आलू हमें तीखा बनाना है, इसके लिए मैंने बारिक वाली मिर्च ली है, आप काटके भी मिर्च ले सकते है लेकिन कटी वोई मिर्ची में स्वाद नहीं आएगा, और इसके अंदर जो मैंने गार्ली, जिंजर और अद्रक डाला है उसका स्वाद अंदर पैटटो के अंदर भर जाता है, और बटाटा बड़ा बहुत ही स्वादिस्ट लगता है सारी चटनी और मसाले हमने इसके अंदर मिक्स कर लिये हैं, अभी डालेंगे नमक स्वादा नुसार डालना है हमें, जब तक मुझे भाजी से अच्छी स्वाद नहीं आएगी, तब तक मैं ग्यास बंद नहीं करूंगी और मैं इसी तरह से इसे मिक्स करते रहूंगी, ताके सारी चीज़े एक साथ मिक्स हो जाएं इसकी खुश्पु जो है, बहुत बढ़ी आ रही है, चिंजर और गार्लिक की वज़े से, अगर ये भाजी बच भी जाती है, वड़ा पाओ अगर बनाते बनाते आपकी भाजी बच जाती है, तो ये भाजी आप पराटे के लिए भी यूज़ कर सकते, आलू पराटा आप बना सकते हैं, यहां मैंने बेशन का आटा ले लिया है, यह लगबग 200 ग्राम आटा है, यहने एक पाओ, यहां इसके अंदर मैं डाल रही हूँ, हल्दी, एक छोटा चमच, नमकीन खाते हैं, उसके उपर डिपेंद है, जब ये भीग जाएगा, तो थोड़ा सा टेस्ट कर के देख लेना, अगर नमक कम है, तो डाल सकते हैं, चटनी बनागे रखी है, हरी मिर्च की, वो मैं थोड़ा सा डालूंगे इसके अंदर, इसे हम अभी बैटर बना लेते हैं, बैटर ऐसा होना चाहिए, जिसमें हमारा वड़ा जो है, पूरी तरह से डूबे, और पूरी त तरह होता है, तब तक हम यहां पर वड़ा बनाएंगे, जैसे कि मैंने पहले ही कहा है, हम लोग थोड़ा डिफरेंट टाइप का हम वड़ा बना रहे हैं, जो भाजी है, वो मैंने ले ली हाथ में, और इसके अंदर में डाल रहे हूँ चीज, तो हम बना रहे हैं, चीज देखिए, यहां पर मैंने चीज स्लाइज रख दिया है, और इसको भी मैं अच्छे से इसका लड़ू बना लूँगे, अभी हमारा बड़ा जो है, इसके अंदर बेसन के अंदर हम डुबोएंगे, अच्छे से उसको कोट कर लेंगे, हो सके तो इस स्टेज पर आप चमच भी यूज कर सकते, ताके जब भी हम डुबाएंगे हाथ, तो तूटना नहीं चाहिए बड़ा, तो यहां पर मैंने पूरी तरह से बैटल को पूरी तरह से कोट कर लिया है, यह देखिए, बहुत अच्छी तरह से यह प्राय हो चुके है, इसे मैं अभी निकाल लूँगी, निकालते निकालते बच्चों ने बहुत सारे वड़े खा लिये, तो चलो अभी हम पाव गरम करते हैं, उसका भी एक प्रोसेस है, जीस पैन में मैंने सबजी बनाई थी, वही पैन मैंने वापस से रख दिया है, हरे दनी की जो चटनी बनाई है, वो मैं यहां पर लगा रह हमारा चीज वड़ा पाव बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल निव और बहुती स्पाइसी और टेस्टी वड़ा पाव हमने आज बना के आपको दिखाया है, आपको यह रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी, तो ज़रूर लाइक कीजे, सब्सक्राइब कीजे, और हाँ बेल अगरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें